नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय आप सभी का अड्डा 247 SSC अड्डा पर स्वागत करता हूं। दोस्तों शुरुआत करेंगे आज के अपने डिस्कशन की क्लास की, बट उसके पहले एक बार हमारे सभी विद्यार्थी जितने भी लोग हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से वीडियो के लिंक को कॉपी करें और जहां तक आपकी रीच है, जिस जिस ग्रुप में आप एक्टिव हैं, जहां तक आप इसे शेयर कर सकते हैं, एक बार जल्दी से शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के अपने डिस्कशन की। आप सभी लोग जितने भी लोग लाइव हैं, आप सभी लोगों से पहले तो मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा, यहाँ पर बैठे हर एक विद्यार्थी से कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आप अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे एग्जाम की, या बच्चे आप देखो आप यहाँ पर ये चीज़ देखते हो कि सर यहाँ पर आते हैं रेलवे एएलपी के बारे में बात करते हैं, नहीं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे एग्जाम की या बच्चे आप किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लाइक सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी, या फिर बच्चे मैं तो कहता हूं all government exam, all all government exam की मैं बात करूंगा यहां पर, ठीक है, ऑल गवर्नमेंट एग्जाम की मैं बात करूंगा यहां पर, ठीक है। तो बच्चों अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के पास एक चीज होनी चाहिए, आप सभी को सबसे पहले तो 12 पीएम का रिमाइंडर सेट कर लेना है कि 12 पीएम मैथ्स की रेगुलर क्लास होती है, ठीक है, और ये क्लास बच्चे पूरी तरीके से dedicated railway and SSC exams के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले, और ये मैथ की स्पेशल क्लास है, ये मैथ्स की स्पेशल क्लास है, और जिसमें मैंने बच्चों आप लोगों को कल भी कहा था कि किसी भी दिन मैं एक सरप्राइज टेस्ट रख सकता हूं, तो आज होने वाला है आपका सरप्राइज टेस्ट। तो जल्दी से सभी लोग जितने भी लोग मुझे यहाँ पर लाइव देख रहे हैं, एक बार जल्दी से शेयर कर दो और शुरुआत करते हैं आज के अपने डिस्कशन की। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है दोस्तों, यहाँ पर इतना अगर आपने कर लिया, अब आपकी बात आती है कि सर पीडीएफ कहां से मिलेगी, आप टेस्ट ले रहे हो पीडीएफ कहां से मिलेगी। तो पीडीएफ के लिए आपके पास ये होना चाहिए अड्डा का ऐप। क्या आपके पास अड्डा का ऐप है? आप सब लोग बताइए, क्या आपके पास अड्डा का ऐप है? अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो डाउनलोड कर लीजिए। क्या आपके पास अड्डा 24/7 का ऐप है? अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो राइट हैंड साइड पे एक लिंक लगाओ। सर अभी लगवा दिया लिंक आपने? हाँ, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में राइट हैंड साइड पे देखो मेरे नाम का, उस पर लिखा होगा Akshay Awasthi, उस लिंक पे जाके क्लिक करके लगाइए जल्दी, ठीक है। उस लिंक, अभी लिंक लगा, लगवा रहा हूं मैं तुरंत, ठीक है। उस लिंक पर जाके क्लिक करके आप अड्डा का ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, उसी लिंक के थ्रू ज्वाइन ज्वाइन कीजिएगा। दूसरी चीज बच्चों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे की, तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे एग्जाम्स की, तो यहां पर हाँ तो आपके पास एटलीस्ट रेलवे का महापैक होना चाहिए। देखो बच्चों, आप सभी लोगों से एक चीज कहूंगा, रेलवे का महापैक आपके पास होना चाहिए, मस्ट है। इसका एक रीजन है, क्यों? इसके अंदर रेलवे की सारी की सारी लाइव क्लासेस हैं, स्टडी मटेरियल के तौर पर ई बुक्स है, प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज है एंड स्पेशल वीडियो कोर्सेज भी हैं। मतलब एक तरीके से मैं आपसे कहूँ लिंक लगा हुआ है बच्चे, ठीक है, बिल्कुल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे नाम का लिंक लगा हुआ है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। और बच्चों ये आज अगर आप ज्वाइन करते हैं कहां पर, adda247.com या दोस्तों अड्डा के ऐप पर विजिट करके, और डिस्काउंट के लिए बच्चों कूपन कोड आप यूज करते हैं Y170, तो आपको कूपन कोड लगा दिया Y170। जैसे अप्लाई करोगे, जैसे ही अप्लाई करोगे आपको मिलेगा 78% ऑफ और डबल वैलिडिटी, 78% ऑफ और डबल वैलिडिटी। यानी बच्चे ये जो 6 महीने वाला है ना, ये 6 प्लस 6 12 महीने के लिए वैलिड रहेगा। और सॉरी, और मैं आपको बताऊं महापैक 12 नहीं, अरे यार ये 12 महीने के लिए है, ये 12 प्लस 12 24 महीने की वैलिडिटी के साथ आ जाएगा। मतलब अगले 24 महीने तक के सारे रेलवे एग्जाम, चाहे ग्रुप डी हो चाहे एएलपी हो, ठीक है सर थैंक यू, हाँ यही है, ठीक ठीक है, चाहे ग्रुप डी हो चाहे एएलपी हो, ये सारे के सारे आपको मिल जाएंगे इसी के अंदर। चलिए मूव करते हैं, पहला क्वेश्चन लेकर आते हैं। एक बार कमेंट में लिखो यस सर रेडी, जल्दी से एक बार सभी लोग कमेंट में लिखें यस सर रेडी। तो पहला क्वेश्चन बच्चों मैं आपके सामने लेके आता हूं, और सभी स्टूडेंट से मैं केवल एक चीज कहूंगा, सभी लोग मेरे टेलीग्राम पे भी जाके इस वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। प्रैक्टिस सेट नंबर 1 के नाम पे है, ठीक है, सभी के पास ये सेट होना चाहिए और इसकी पीडीएफ भी मैं आपको शेयर कर दूंगा। टाइमर आपका स्टार्ट मेरे बच्चों, बताइए टाइमर बच्चे आपका स्टार्ट हो चुका है, जल्दी बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी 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 जल्दी, हो गया, जल्दी करिए, चलो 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 जल्दी करो, हाँ बहुत बढ़िया, सभी लोग लाइक और शेयर करते हुए चलिए, मजा आएगा। चलिए फर्स्ट क्लास देखो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा, फाइंड द एवरेज. अब बच्चों इस क्वेश्चन करने की ट्रिक क्या है, जैसे अगर आप ध्यान से देखो यहां पर, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो, अगर आप थोड़ा सा, चलिए इसको छोड़ो, इसी से बताता हूं। देखो अगर आप ध्यान से देखो, जैसे ये क्या लिखा है 625, 582 है, 608 है, 575 है, 596 है, 622 है, 642 है और 630 है। अच्छा एक बात देखो, कुछ वैल्यू 600 से कम है और कुछ वैल्यू 600 से ज्यादा है, है कि नहीं है? कुछ वैल्यू 600 से कम है, कुछ वैल्यू 600 से ज्यादा है। कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो, बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो, कहोगे सर बिल्कुल। तो इसकी ट्रिक क्या होती है, ट्रिक बच्चे क्या होती है, यहाँ पर बहुत ध्यान से देखो, ट्रिक क्या होती है।
ट्रिक बच्चे यहाँ पर क्या होती है, ट्रिक ये होती है कि मान लो एवरेज कितना है, मैंने मान लिया एवरेज कितना है 600 है, मैंने मान लिया एवरेज कितना है 600 है। अब बहुत ध्यान से देखो, मैंने मान लिया एवरेज क्या है 600, ठीक है। अब ये क्या ये करेक्ट है? नहीं। अब इसको करेक्ट करेंगे, कैसे करेंगे बहुत ध्यान से देखो। जैसे 625 है, ये एवरेज से कितना एक्स्ट्रा है, 25 एक्स्ट्रा है। 582 है, ये एवरेज से कितना कम है, 18 कम है। 608 एवरेज से 8, 8 एक्स्ट्रा है। 575 एवरेज से 25 कम है, और ये कितना कम है, 4 कम है एवरेज से। ये कितना एक्स्ट्रा है, 22 एक्स्ट्रा है। ये कितना एक्स्ट्रा है, एवरेज से 42 एक्स्ट्रा है, और ये कितना एक्स्ट्रा है, एवरेज से 30 एक्स्ट्रा है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो। अब एक बात देखो, कुछ वैल्यू पॉजिटिव और कुछ वैल्यू क्या है, निगेटिव है। तो देखो जैसे प्लस का 25 माइनस के 25 से कैंसिल हो गया, कैंसिल कर लो, और कुछ कैंसिल कर सकते हो, जैसे माइनस का 18 और माइनस का 4, 18 और 4 22 हो गया, माइनस का 18 माइनस का 4 माइनस का 22 हो गया, और जो कि प्लस के 22 से कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, बचा प्लस का 8 प्लस का 42 और प्लस का 30 बचा। प्लस का 8 बचा, प्लस का 42 बचा और प्लस का 30 बचा। 42 और 8 कितना होगा 50, और 50 और 30 कितना हो गया 80। देखो प्लस का 42 और प्लस का 8 कितना होगा 50, और 50 और 30 कितना हो गया 80। कितना बचा, प्लस का 80 बचा। और बच्चों जो भी है एक्स्ट्रा है, जो भी एक्स्ट्रा सब में बटेगा। कितने लोग हैं, 2 2 4 2 6 2 8, सब में बांट दो। तो कैंसिल कर दो, कितना है कहोगे सर 10, ऐड कर दो कितना आएगा 610। 610 बच्चे आपका आंसर आएगा। 610 क्या आएगा, करेक्ट आंसर आएगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? 610 क्या है, करेक्ट आंसर आएगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? 610 क्या है बच्चों, करेक्ट आंसर आएगा। बोलो क्लियर हो गया? जल्दी से बताओ बच्चों, ठीक है, इसको पिन कर दो कमेंट को, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बाहर जाकर कर दिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए इतना समझ में आ गया आप सभी लोगों को। क्लास अच्छी लग रही, लाइक और शेयर करते हुए चलिए। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ये आपके एनटीपीसी सीबीटी 2 का क्वेश्चन है। जितने लोग सीबीटी 2 दिए थे सब बेटे ये क्वेश्चन आपको वहां पर मिला था, ठीक है। अब जरा ट्राई कीजिए, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखो मैं आपको केवल 3 पॉइंट दे रहा हूं, अगर आपको ये 3 पॉइंट मेरे पता है, मैं आपसे कह रहा हूं, मैं आपको 3 पॉइंट्स दे रहा हूं, अगर ये 3 पॉइंट्स आपको पता है आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा एग्जाम में। आइए इधर समझाता हूं कौन कौन से 3 पॉइंट। पहला पॉइंट देखो, अगर आपका लिखा है 0 पॉइंट पी, नोट कर लो इसको, 0 पॉइंट पी मतलब कहने का मतलब एक संख्या के ऊपर बार है, तो आप डायरेक्ट आंसर करेंगे पी अपॉन नाइन।
अगर 0 पॉइंट पी क्यू आपको दिया गया है और दो संख्याओं के ऊपर बार है तो डायरेक्ट आप इसका आंसर करेंगे पी क्यू अपॉन 99। अगर 0 पॉइंट पी क्यू आर दिया गया है ना बच्चे, और पी क्यू आर है लेकिन बार किस पे, केवल क्यू और आर पर है, पी के ऊपर बच्चे बार नहीं है, क्यू और आर के ऊपर बार है, पी के ऊपर नहीं है, तो हम इसको लिखते हैं पी क्यू आर में से माइनस कर देते हैं पी, जिस संख्या के ऊपर बार नहीं है। दो संख्याओं के ऊपर बार है तो दो बार नौ और एक संख्या के ऊपर नहीं तो एक बार जीरो। अगर ये तीन पॉइंट आपको पता है तो आप कोई भी क्वेश्चन फोड़ सकते हो। मैंने क्या बोला, अगर ये तीन पॉइंट आपको पता है आप कोई भी क्वेश्चन फोड़ सकते हो। अब देखो यहां पर ट्रिक क्या है, देखो कुछ वैल्यू डेसिमल से पहले और बेटे कुछ वैल्यू डेसिमल के बाद है, कुछ वैल्यू डेसिमल से पहले कुछ वैल्यू डेसिमल के बाद। जो वैल्यू डेसिमल से पहले इसको एज it is लिख दो। अब देखो डेसिमल के पास क्या बात क्या लिखा है, एट सेवन सिक्स एट, क्या लिखा है eight seven six eight, eight seven six eight में से देखो क्या दिया गया है, एट सेवन सिक्स एट दिया गया। मैंने कहा हाँ सर बिल्कुल करेक्ट करो, में से माइनस कर दो जिस संख्या के ऊपर बार नहीं है, आठ को माइनस कर दो। तीन संख्याओं के ऊपर बार है तो तीन बार नौ कर दो और एक संख्या के ऊपर नहीं है तो एक बार जीरो लिख दो। तो ये हो जाएगा टू होल अपॉन, ये कितना हो जाएगा नाइन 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 जीरो, माइनस कर दो, ये कितना हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा छह, ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगा आठ। ये जीरो इससे कैंसिल, अगेन तीन से कैंसिल कर दो, तो जब तीन से कैंसिल करोगे तो ये जाएगा थ्री थ्री थ्री, ऊपर कितना हो जाएगा तीन दूनी छह, सत्ताईस हो गया, तीन नौ सत्ताईस, तीन दूनी छह। ये आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर बी ऑप्शन। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से एक बार कमेंट करो यस सर क्लियर, जल्दी से एक बार कमेंट करो यस सर क्लियर। किसी स्टेप पे कोई डाउट, एक बार सभी लोग शेयर कर दें, ठीक है। हाँ, मेरा Telegram group Akshay maths group पे भी जाके शेयर कर दो, जिससे और पीडीएफ भी मैं आपको डाल दूंगा तो आप पीडीएफ भी निकाल लीजिएगा वहां, ठीक है। तो जल्दी से एक बार शेयर करो, जल्दी से एक बार शेयर करो। Sir RPF constable best book please बताओ, अभी बताता हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सेम क्वेश्चन सीबीटी टू में भी बना था, एनटीपीसी सीबीटी टू का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है यदि किसी संख्या में 81 जोड़ा जाता है तो स्वयं का 437 1/2% हो जाती, वास्तविक संख्या ज्ञात कीजिए। ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिए, ठीक है। देखो क्वेश्चन कह रहा है जब किसी संख्या में 81 जोड़ा जाता है तो यह स्वयं का 437 1/2% हो जाती है, वास्तविक संख्या ज्ञात कीजिए। देखो कैसे करेंगे, बहुत ध्यान से देखो। 437 1/2% का मतलब क्या होता है, 437 1/2% का मतलब क्या होता है? क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, 400% प्लस साढ़े सैंतीस परसेंट। क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, चार सौ परसेंट प्लस साढ़े सैंतीस परसेंट? कहोगे सर बिल्कुल। तो मेरे लाल चार सौ परसेंट कितना है, चार सौ परसेंट का मतलब होगी फ्रैक्शन वैल्यू चार, और साढ़े सैंतीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे आठ होती है। तो एलसीएम कितना हो गया आठ, आठ चौको बत्तीस और तीन कितना होगा पैंतीस बटे आठ, आठ चौको बत्तीस और तीन पैंतीस बटे आठ हो गया। कहोगे सर बिल्कुल। अच्छा ये जो आठ यूनिट है ना, ये आपकी वास्तविक संख्या है। ये जो डिनोमिनेटर में आठ यूनिट है ये आपकी वास्तविक संख्या है, ये आपकी वास्तविक संख्या है, ये आपकी वास्तविक संख्या है, ठीक है। आठ यूनिट वास्तविक संख्या आठ का four thirty, four thirty seven one by two percent निकालो। अगर आठ यूनिट मेरे लाल, ये जो आठ यूनिट है ये वास्तविक संख्या है, आप इसका four thirty seven one by two percent निकालो, बढ़कर कितना हो गया पैंतीस हो गया। मैंने क्या बोला, आठ यूनिट आपका ओरिजिनल नंबर है का four thirty seven one by two percent निकालो, बढ़कर थर्टी फाइव हो गया, यानी कितना इंक्रीज करा, ट्वेंटी सेवन यूनिट का इंक्रीज है। एक्चुअल में my dear student कितने का इंक्रीज है, एक्चुअल में एट्टी वन का इंक्रीज है। तो सत्ताईस यूनिट की वैल्यू इक्यासी, सत्ताईस या इक्यासी, तो भाई तीन यूनिट, अगर ये तीन गुना है तो ये भी तीन गुना होगा, तो आठ गुणे तीन कितना होगा चौबीस। चौबीस क्या है, करेक्ट आंसर है। चौबीस क्या है, करेक्ट आंसर है। चौबीस क्या है, करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? चौबीस क्या है, करेक्ट आंसर है, सी ऑप्शन। चौबीस क्या है बच्चों, करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? किसी स्टेप पे कोई डाउट दोस्तों, किसी भी स्टेप पे कोई डाउट है? ईमानदारी से बताओ, किसी स्टेप पे कोई डाउट है? सब लोग मुझे बताएं, किसी स्टेप पे कोई डाउट? बोलो। चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। सभी लोग सर आरपीएफ कांस्टेबल के लिए मैं बता के जाऊंगा बुक, ये वादा है, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, इतना क्लियर, आगे मूव करते बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ये सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में फ्रेम हुआ है, बताइए वर्गमूल ज्ञात कीजिए। देखो मैं आपसे केवल एक चीज कहूंगा, क्वेश्चंस तो मैं आपको भर भर के यहाँ पे कराऊंगा, बहुत प्रैक्टिस कराने वाला हूं, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन खुद से भी थोड़ी सी प्रैक्टिस करो। आप लोग डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाया करो, अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आपको ऐसा भी मैं आपसे नहीं कहूंगा कि आप परचेस करो, आप मुझसे अपनी बातें कहो। हर अड्डा, मैं आपको अपनी बात बताऊं, मैं ऐसा नहीं कि मैं स्टूडेंट्स के मैं कहूंगा कि प्रैक्टिस सेट जाके परचेस कर लो।
आ, क्या है, एक मिनट बच्चा कुछ कमेंट कर रहा था मैं पढ़ नहीं पाया, एक सेकेंड। ओपीडी आप नहीं मिलता है आपके टेली, अक्षय मैथ्स गुरु बेटे, फिर सर्च कर लो फिर मिल जाएगा। गोल्ड बाकी जो लोग हैं एक दूसरे की हेल्प करें। देखो बच्चों आपको जो भी चाहिए, मैं नहीं कहता कि अगर मैं आपसे टेस्ट सीरीज लगाने के लिए कह रहा हूं कि आप टेस्ट सीरीज परचेज ही करो, नहीं है आप मुझसे बोलो, मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी दूंगा। ऐसा नहीं है कि हर चीज को आपको पे ही करना पड़ेगा, नहीं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। चलिए, एक बच्चा कह रहा है सर चैप्टर वाइज पढ़ा रहे, तो बिल्कुल चैप्टर वाइज पढ़ा रहे हैं। आज टेस्ट है, फ्राइडे सैटरडे मैंने बोला था कि आपका टेस्ट होगा, ठीक है, फ्राइडे सैटरडे बच्चे आपका टेस्ट होगा। वैसे चैप्टर वाइज तो हम चल ही रहे हैं। अब देखो इसकी ट्रिक क्या होती है, जिसको प्रैक्टिस सेट चाहिए हो मुझसे कांटेक्ट करे, मैं आपको ऐसे ही दे दूंगा प्रैक्टिस सेट। यार किसी और से ले क्यों परेशान हो रहा है। देखो आपको वर्गमूल निकालना ना, आप इसके ऊपर अंडर रूट लगा लो, five plus two under root six. देखो एक चीज मैं आपसे कहूंगा, देखो आज मैं आपसे एक चीज कह रहा हूं, आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बोलना। देखो अगर आप ले सकते हो तो आप डेफिनेटली परचेज करके आप प्रैक्टिस सेट लगाएं, लेकिन अगर आप नहीं ले सकते हैं किसी फाइनेंशियल प्रॉब्लम के कारण, आप मुझसे कांटेक्ट करें, मैं आपको वो सेट दूंगा, ठीक है, परेशान मत हो, ठीक है। अब देखो यहां पर ट्रिक क्या होती है, ट्रिक बच्चे क्या होती है, ट्रिक ये होती है, या तो इस अगर वर्गमूल निकालना है तो या बच्चे इस अंडर रूट के अंदर, अंडर रूट के अंदर a plus B का whole square, a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, ठीक है। A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus का टू ए बी। देखो आपके पास प्रैक्टिस सेट हैं और आप परचेज कर सकते हैं तो आप जरूर परचेज करके लगाएं, ठीक है। वो कहते हैं ठेकेदारों वाली हरकतें नहीं होनी चाहिए ना कि रास, सरकार ने राशन के लिए खा कहते हैं चावल गेहूं दे, आज सब कहते हैं ठेकेदार ही खा गए, जनता तक पहुंचा ही नहीं वो चीज़, तो जनता तक पहुंचनी चाहिए। मतलब बेसिकली कहने का मतलब ये है कि अगर आप ले सकते हैं तो आप परचेज करके ले, अदरवाइज आप मुझसे कांटेक्ट करें, मैं आपको ज़रूर दूंगा वो प्रैक्टिस सेट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा, ठीक है। अब देखो करते क्या है, ये वाला जो पार्ट होता है, ये वाला पार्ट हमेशा टू ए बी को रिप्रेजेंट करता है, तो two into under root six को क्या लिखेंगे, अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट दो, इस तरीके से लिख सकते हैं, कहोगे सर बिल्कुल। तो ये जो पांच है, इस पांच को मैंने ब्रेक करके लिख दिया तीन प्लस दो में, इस तरीके से मैंने लिख दिया, कहोगे सर बिल्कुल। तो बच्चों ये क्या बन के तैयार हो गया, अगर आप देखो इस तीन को आप क्या लिख सकते हैं, रूट तीन का होल स्क्वायर, इस दो को आप क्या लिख सकते हैं, रूट टू का whole square plus two into root three into root two, ये हो गया, कहोगे सर बिल्कुल। तो बच्चे ये क्या बन के तैयार हो गया, ये बन के तैयार हो गया root three plus root two का होल स्क्वायर।
बाहर आ क्या देगा, root three plus root two, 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 बोलो क्लियर कि नहीं clear? Root three plus root two, ठीक है, ठीक है, root three plus root two, बोलो क्लियर कि नहीं clear? Root three plus root two, बोलो क्लियर, क्लियर। सभी लोग लाइक और शेयर करते हुए चलें, ठीक है, लाइक और शेयर करते हुए चलिए, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आपके सामने ट्राई कीजिए, very important question and previous year question है। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का answer. What is the average of all one digit, two digit and three digit natural number? ठीक है, ठीक है, क्यों घबराते हो, असफल हो गए, क्यों घबराते हो, असफल हो गए, ठीक है, प्रयास तो करो, पहली बार नहीं, दूसरी बार नहीं, तीसरी बार तो सफल हो गए, डेफिनेटली सफल हो गए। देखो एक बात बताएं, अगर आप प्रयास ही नहीं करोगे, सफलता के लिए प्रयास की आवश्यकता होती है। अगर आपको नौकरी चाहिए तो आपको प्रयास करना पड़ेगा। किसी का, किसी ने अच्छे से मेहनत करोगे, किसी किस पहली बार में सफल हो जाओगे, कम मेहनत करोगे हो सकता है दूसरी या तीसरी बार में आपको जॉब मिले, लेकिन मिलेगी अगर आप प्रयास नहीं छोड़ोगे, प्रयास नहीं छोड़ोगे डेफिनेटली आपको मिलेगी। देखो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, what is the average of all one digit, two digit and three digit natural number. ठीक है, तो भाई एक बात मुझे बताओ, ठीक है, ठीक है, देखो यहां पर कितना, एक, दो, तीन, चार, इस तरीके से बच्चे मैं कहां तक गया हूं, नौ सौ निन्यानवे तक गया। अब मेरे को एक बात बताओ, एक, दो, तीन, चार, नौ सौ निन्यानवे तक गया, कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो। देखो यहां पर डिफरेंस कितने का है, कहोगे सर एक का है। यहां पर डिफरेंस कितने का है, एक का है। यहां पर डिफरेंस कितने का, एक का है। यानी डिफरेंस कैसा है, डिफरेंस सेम है, डिफरेंस सेम है, डिफरेंस सेम है। कहोगे सर डिफरेंस सेम है, कहोगे सर बिल्कुल। हमसे क्या पूछा गया, एवरेज पूछा गया ना, कहोगे सर बिल्कुल। एवरेज की ट्रिक क्या होती है, अगर पदों के बीच का डिफरेंस सेम है तो एवरेज निकालने की ट्रिक होती है first term plus last term, last term divided by two, first term plus last term divided by two. तो फर्स्ट टर्म कितना है, एक है, लास्ट टर्म कितना है, नौ सौ निन्यानवे है, डिवाइडेड बाई टू हो गया, एक हजार डिवाइडेड बाई टू कर देंगे, कितना आएगा, पांच सौ। पांच सौ मेरे लाल क्या है, करेक्ट आंसर आएगा। पांच सौ क्या है, करेक्ट आंसर आएगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर। क्या किसी स्टेप पे कोई डाउट है, क्या किसी स्टेप पे कोई डाउट है, किसी भी स्टेप पे कोई डाउट है?
बोलो, क्लियर? क्लियर? किसी स्टेप पे कोई डाउट? किसी स्टेप पे कोई डाउट नहीं? सर मेरी मम्मी कैसी बातें कर रहे हो गोल्डी, तुम्हें कैसे मैं भूल सकता हूं यार? आपको लगता है मैं तुम्हें भूल सकता हूं? मैंने, मुझे लगता है कि तुम्हारा नाम सबसे ज्यादा क्लास में मैंने लिया है, सबसे ज्यादा तुम्हारा नाम मैंने ही क्लास में लिया होगा, ठीक है। चलिए बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक, मैं तुम्हें भूल सकता हूं, ठीक है, मैं अपने स्टूडेंट्स को कभी नहीं भूलता, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन कह रहा दुकानदार, a shopkeeper give two article free on buying of six article, find discount percent. कह रहा है कि एक दुकानदार छह वस्तुओं के खरीदने पर दो मुफ्त देता है, छूट का परसेंट कितना? गोल्डी, ठीक है, आप मुझसे कांटेक्ट करो यार, ठीक है, मैं बोलता नहीं हूं, शायद मेरी टीम सुन रही होगी तो ठीक है। आ, गुस्सा होगा, आ, गुस्सा क्या होगा जो कि मैं अलग से जाके बोल रहा हूँ, मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझे मैसेज करो, ठीक है, अक्षय मैथ्स ग्रुप पे, ठीक है, मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है। किसी भी प्रकार के कोई डाउट हो आप मुझे मैसेज करो, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है एक दुकानदार छह वस्तुएं खरीदने पर दो मुफ्त देता है, छूट की प्रतिशत कितना? मैं हालांकि नहीं बोलता हूं अपने बारे में ज्यादा, लेकिन फिर भी ठीक है, मैं आपके साथ हूं, आप मुझे मैसेज करो, मैं आपको कॉल बैक करूंगा। चलिए अब देखो कह रहा है कि छह आर्टिकल परचेज करने पर दो फ्री है, तो देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, देखो ये छह आर्टिकल है। कह रहा कि अगर ये छह आर्टिकल परचेज करोगे तो ये दो आर्टिकल मैं आपको फ्री दूंगा। ये देखो इसकी ट्रिक यही है कि अगर छह आर्टिकल परचेज करो, दो आर्टिकल आपको फ्री दे रहा है, तो इसका मतलब शॉपकीपर के पास छह और दो आठ आर्टिकल होने चाहिए, छह और दो आठ आर्टिकल होने चाहिए ना। कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट है, कहोगे सर बिल्कुल। इसकी ट्रिक क्या होती है? ट्रिक बच्चे क्या होती है? ट्रिक बच्चे यहां पर ये होती है, मान लो एक आर्टिकल का प्राइस कितना है, एक रुपए, एक आर्टिकल एक रुपए का, एक आर्टिकल की कॉस्ट कितनी, एक रुपए। मान लो एक आर्टिकल का मार्क प्राइस, कॉस्ट नहीं मार्क प्राइस, एक आर्टिकल का मार्क प्राइस कितना, एक रुपए। अब बच्चों एक आर्टिकल का मार्क प्राइस एक रुपए, तो इसका एक रुपए हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। कितने आर्टिकल है? आठ आर्टिकल है, तो आठ आर्टिकल का मार्क प्राइस कितना होगा, आठ रुपए होगा। अब मैं सेलिंग प्राइस की बात करता हूं, सेलिंग प्राइस कितना होगा। उसने आपसे क्या कहा, उसने आपसे कहा कि इन छह आर्टिकल के लिए पे कर दो, यानी छह रुपए अगर आप पे करोगे तो हम ये दो आर्टिकल आपको फ्री देंगे।
ये दो आर्टिकल मैं आपको फ्री दूंगा, यानी सेलिंग प्राइस कितना है, छह रुपए। उसने आपसे क्या कहा कि मतलब एक तरीके से कहें कि आठ रुपए की चीज आपको छह रुपए में बेच रहा है। अगर आठ रुपए की चीज आपको छह रुपए में बेच रहा है, नहीं आपको डिस्काउंट दे रहा है, कितने का, कितने का डिस्काउंट है, दो रुपए का डिस्काउंट दिया जा रहा है आठ पर। तो बच्चों बताओ सौ पर कितना होगा, एक बटे चार, चार से कैंसिल कर दो, कितना आ गया, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। कितने का डिस्काउंट है, पच्चीस परसेंट, यानी बी ऑप्शन। बोलो आया कि नहीं आया? यही आपके क्वेश्चन है, क्या है, परम सत्य आंसर है, करेक्ट आंसर। बोलो आया कि नहीं आया? किसी स्टेप पे कोई डाउट, किसी भी स्टेप पे कोई डाउट? ठीक है गोल्डी, गोल्डी हो गया, चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ट्राई कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है x बराबर कितना है, अंडर रूट तीन प्लस एक बटे अंडर रूट तीन माइनस एक, y बराबर है अंडर रूट तीन माइनस एक अपॉन अंडर रूट तीन प्लस एक, x square plus y square की वैल्यू कितनी है, x square plus y square की वैल्यू कितनी है? जल्दी करिए, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखो हमें वैल्यू किसकी निकालनी पहले ये बताओ, वैल्यू किसकी निकालनी है? वैल्यू बेटे आपको निकालनी है x square plus y square की। वैल्यू बेटे किसकी निकालनी? कहोगे सर वैल्यू हमको निकालनी है x square plus y square की। अच्छा एक बात मुझे बताओ, क्या मैं x square plus y square को इस तरीके से लिख सकता हूं, x प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस का टू एक्स वाई? बोलो है ना? भैया एक बात बताओ, जैसे ये x square plus y square है, x square plus y square को मैं x प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस का टू एक्स वाई लिख सकता हूं, हाँ या ना? कहोगे सर बिल्कुल। यानी अगर मेरे को x प्लस वाई और x इंटू वाई, अगर मैं मुझको x प्लस वाई और x इंटू वाई की वैल्यू मिल जाए तो मेरा काम बन जाएगा। कहोगे सर बिल्कुल। तो x बराबर किसके? कहोगे सर x बराबर दिया गया अंडर रूट तीन प्लस एक बटे अंडर रूट तीन माइनस एक प्लस x। और देखो यहां से मैं निकालता हूं, मैं यहां से निकालता हूं x प्लस वाई की वैल्यू, x प्लस वाई की वैल्यू निकालो यहां से, तो ये हो जाएगा रूट तीन माइनस का एक बटे रूट तीन प्लस का एक। कहोगे सर बिल्कुल। तो मेरे भाई एक बात बताओ, ये क्या हो गया? कहोगे सर देखो अगर मैं ध्यान से देखूं तो क्या आपको मैंने ये चीज पढ़ाई है, p plus q upon p minus q plus p minus q upon p plus q, p plus q किसके बराबर होता है, two in the bracket p square plus Q square upon P square minus Q square के बराबर होगा। ठीक है, P square minus Q square के बराबर होगा। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो, कहोगे सर बिल्कुल। तो ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? कहोगे सर ये आपका हो जाएगा टू, ये p plus Q upon p minus Q plus p minus Q upon p plus Q, two in the bracket p square root तीन का स्क्वायर तीन प्लस एक बटे तीन माइनस एक, तीन माइनस एक कितना होगा दो, तो हो जाएगा दो गुणे चार बटे दो, तो वैल्यू किसके बराबर, चार के बराबर। अच्छा यहां से एक ये आ गया, यहां से एक्स वाई की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। पूछो कैसे, जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरा इससे कैंसिल हो जाएगा, ये पूरा इससे कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स वाई की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। अब यहां पर रख दो, यहां पर रख दो, एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी बेटा निकाली, चार, तो ये जाएगा चार का स्क्वायर माइनस का दो गुणे एक, तो चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह माइनस का दो, वैल्यू चौदह के बराबर, वैल्यू चौदह के बराबर। कौन सा ऑप्शन है, ए ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर ए ऑप्शन। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, बोलो क्लियर। सभी लोग लाइक और शेयर करते हुए चले, सभी लोग क्लास को लाइक और शेयर करते हुए चलेगा, सभी लोग क्लास को लाइक और शेयर करते हुए चलेगा। जल्दी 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 जल्दी, फास्ट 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 फास्ट, ठीक है, बोलो क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने ट्राई कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है n बराबर क्या है, n बराबर है पांच की पावर इकसठ प्लस पांच की पावर बासठ प्लस पांच की पावर तिरसठ प्लस पांच की पावर चौसठ। बताओ किससे विभाजित होगा, किससे विभाजित होगा? आ, अक्षय भैया मेरा मैथ्स बहुत कमजोर है, मैं क्या करूं? देखो मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है आ, जो प्रैक्टिस से आता है। ये मैं बताऊं कि आपको रटने से नहीं आएगा कि आप एज अ जीएस जैसे आप लोग चीजों को रट लेते हैं, वैसे नहीं हो सकता। मैथ्स के लिए प्रैक्टिस की आवश्यकता होती है। एक बार बेसिक से पूरा सिलेबस को करो और फिर रोज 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 प्रैक्टिस करो, ठीक है। आपका टारगेट होना चाहिए कि हमें एक बार पहले पूरा सिलेबस, जो जैसे कि मैंने आपको परसेंटेज पढ़ाया, फिर मैं आपको प्रॉफिट लॉस पढ़ाऊंगा, फिर मैं सी आई पढ़ाऊंगा, तो पूरा एक यूनिट खत्म हुआ, कहोगे सर बिल्कुल। फिर जब मैं टाइम एंड वर्क शुरू करूंगा तब तक तुम percentage, profit loss, C I S I फिर रिवाइज करो, फिर percentage, profit loss, C I S I, इनको बार बार रिवाइज कर लो, कम से कम दो से तीन बार, दो से तीन बार आप रिवाइज करोगे, ठीक है। फिर मैं जब तक मैं time and work, pipe and cistern, speed time distance ये सब पढ़ाऊंगा तब तक फिर आप इनको रिवाइज करोगे, ठीक है। <coughs> जब तक आपका सिलेबस खत्म होगा तो पीछे की जो भी दो तीन यूनिट्स हैं वो आपकी दो दो तीन तीन बार रिवाइज हो चुकी होंगी, फिर आपको मैथ्स में दिक्कत नहीं आएगी। और उसके बाद फिर सीधे आपको मूव कर जाना प्रैक्टिस सेट पे। और इतना अगर आपने कर लिया, मैं आपको लिख कर देने को तैयार हूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा।
देखो होता क्या है, ऐसा नहीं होता है। देखो आज मैं आपको स्ट्रेटेजी बताता हूं। आपको मैंने परसेंटेज पढ़ाया, प्रॉफिट लॉस पढ़ाया, C I S I and C I पढ़ाया, एस आई सी आई पढ़ाया, तो ये पूरी एक यूनिट है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा time and work, time and work, pipe and cistern, speed time distance और ट्रेन बोट एंड स्ट्रीम। तो भाई जब तक मैं आपको, जब तक देखो मैंने परसेंटेज पढ़ाया, परसेंटेज के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लगा लो, प्रॉफिट लॉस सारे के सारे कहते हैं प्रीवियस ईयर में जितने सीजीएल के लगा लो, सीएचएसएल के लगा लो, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं रेलवे के लगा लो, सबके लगा लो, ठीक है। ऐसे ही प्रॉफिट लॉस, ऐसे ही सीआईएसआई के लगा लो, ठीक है, ठीक है। कोई डाउट हो मुझसे पूछ लो, ये भी अच्छी बात। फिर उसका जब मैं ये यूनिट शुरू करूं तब तक आपकी ये वाली यूनिट जो है आप इस पे क्या करें, आप इस ये तो पढ़ें हमारे साथ, ये हमारे साथ पढ़ें, डेली इसकी प्रैक्टिस भी करें, लेकिन एक घंटा डेढ़ घंटा डेली ये जो पीछे की यूनिट हो चुकी है इसको रिवाइज भी करते हुए चलें, ठीक है। तब तक फिर इसके बाद जब ये वाली यूनिट खत्म होगी तब तक ये वाली यूनिट आपकी कम से कम दो से तीन बार रिवाइज हो चुकी होगी, हो चुकी होगी, बोलो हाँ, कहोगे सर बिल्कुल। इसके बाद अगर फिर मैंने आपको पढ़ाया रेशियो, ठीक है, फिर आपको मैंने पढ़ा दिया, आप कहते हैं एज, पार्टनरशिप, ठीक है, मिक्सचर एंड एलिगेशन। जब तक मैं ये वाली यूनिट पढ़ाऊंगा तब तक ये वाली यूनिट कम से कम दो से तीन बार आप इसको रिवाइज कर चुके होंगे, ठीक है। तब जब तक आपकी ये यूनिट चल रही होगी आप इसको साथ साथ पढ़ेंगे, क्वेश्चंस लगाएंगे, लेकिन साथ ही साथ आप एक डेढ़ घंटे इसको भी देंगे, इस वाली यूनिट को आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो आपका अर्थमेटिक जब तक ये वाली यूनिट खत्म होगी अर्थमेटिक आपका पूरा रिवाइज हो चुका होगा एक से दो बार, ठीक है, अर्थमेटिक पूरी तरीके से क्लियर हो चुका। फिर मैं एडवांस जब शुरू करूंगा तब तक एक बार जल्दी जल्दी से क्विक रिवीजन मार मार लो, पूरा का क्विक रिवीजन मार लो, तो कम से कम तीन, जब आप देखो इसका दो बार इसका दो बार रिवाइज कर चुके होगे तो जब तीसरी बार रिवाइज करने जाओगे ना तो इसमें समय नहीं लगेगा, ये बहुत जल्दी हो जाएगा। ये पूरी की पूरी यूनिट हो सकता है कि तीन से चार दिन में आपकी पूरी की पूरी यूनिट रिवाइज हो जाए, ये पूरी की पूरी यूनिट तीन से चार दिन में रिवाइज हो जाएगी। फिर उसके बाद इस पे लग जाओ, इसको दो से तीन बार रिवाइज करो, पूरा अर्थमेटिक खत्म, पूरा अर्थमेटिक आपका खत्म कायदे से, है कि नहीं है। आपको बनाना पड़ेगा वो प्लान जिसके थ्रू आप तैयारी को करें, फिर आपकी एडवांस शुरू हो जाएगी, ठीक है। एडवांस की प्रैक्टिस भी उसी तरीके से करना है कि मैंने जब सबसे पहले नंबर सिस्टम पढ़ाया, एलसीएम एचसीएफ पढ़ाया, ये खत्म हुआ, इसके सारे के सारे हमारे साथ पढ़ते हुए चले, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाते हुए चले, डाउट पूछते हुए चले। उसके बाद जब मैं अलजेब्रा पढ़ाऊंगा तब तक इसको एक से दो बार फिर रिवाइज मार दूं, ठीक है। उसके बाद जब आपका इस तरीके से पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाए उसके बाद फिर प्रैक्टिस सेट लगाओ। तरीका होता है चीजों करने का। अगर आप इस तरीके से नहीं करोगे और आपको लगता है इस तरीके से अगर आप नहीं करोगे तो आप बार बार यही कहोगे कि सर मैं पीछे वाला भूल रहा हूं, सर मैं पीछे वाला बार बार भूल जाता हूं, पीछे वाला बार बार भूल जाता हूं, यही सब चीजें करते रहोगे। देखो एन बराबर क्या है, देखो फाइव की पावर सिक्सटी वन कॉमन कर लो, सबसे छोटी पावर, तो फाइव की पावर कितना होगा, सिक्सटी वन, जीरो, यहाँ पर सिक्सटी वन था, कॉमन कर लिया, फाइव की पावर जीरो, ठीक है। फाइव की पावर फिर कितना बचेगा, यहां से कॉमन कर लिया एक बचा, यहां से कितना बचा दो बचा, और यहां से कितना बचा तीन बचा, पांच की पावर तीन, ठीक है। तो ये जाएगा कितना, पांच की पावर इकसठ, ठीक है। पांच की पावर जीरो कितना होगा एक, पांच की पावर एक कितना पांच, पांच की पावर दो कितना होगा पच्चीस, और पांच की पावर तीन कितना होगा एक सौ पच्चीस। तो ये कितना होगा फाइव की पावर सिक्सटी वन इंटू ये कितना होगा एक सौ पच्चीस और पच्चीस कितना होगा एक सौ पचास, पचपन छप्पन, वन फिफ्टी सिक्स। क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, बारह गुणे तेरह, ठीक है। अगर कोई संख्या वन फिफ्टी सिक्स से कट रही तो बारह और तेरह यानी दोनों से कटेगी। बोलो क्लियर। तो आपका प्लान सही होना चाहिए, आपका प्लान सही है तो आप चीजें कर लोगे, लेकिन अगर आपका प्लान ही गड़बड़ है और आप, और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती ना, आपको आज मैंने मोटिवेट किया, आपको आज मैंने मोटिवेट किया तो आप आज बहुत एनर्जी के साथ घर पे जाओगे, एकदम जूझ जाओगे, सब कुछ करोगे, लेकिन ये एनर्जी क्या होती है कि दो से तीन दिन में खत्म हो जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाइए, वहीं पर दिक्कतें पैदा होती हैं, ठीक है। अलार्म लगाते हो सुबह पांच बजे उठेंगे, ठीक है, अलार्म बजता रहता है, ठीक है, वो चिल्ला रहा था जिल्ले इलाही उठ जाओ, जिल्ले इलाही उठ जाओ, ठीक है। फिर आपका दिमाग आपके साथ खेल खेलता है। अरे एक स्वस्थ मनुष्य को आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। फिर आप आठ, फिर वो जो अलार्म है ना वो स्नूज करके आप आठ बजे उठते हो जाके, ठीक है। सोचो आप खुद के जो आपने खुद को कमिटमेंट दिए हैं आप उन पे खरे नहीं उतर रहे हो, आप चाहते कैसे हो, आपके अंदर ये ये बोलने की हिम्मत कैसे आ गई कि आपको सरकारी नौकरी चाहिए। पहले जो खुद से वादा किया है कि कम से कम हम इतना करेंगे, हम इतना करेंगे, पहले वो करो, उसके बाद नौकरी के बारे में सोचो। टारगेट लिया नहीं आपने, ठीक है, बिना लक्ष्य के क्या मिला है किसी को, कभी जिंदगी में कुछ मिला है, ठीक है। सबको अपना अपना संघर्ष करना पड़ता है, चाहे भगवान हो चाहे इंसान हो। भगवान को भी अपना संघर्ष करना पड़ता है, चाहे भगवान राम हो, चाहे भगवान श्री कृष्ण हो और चाहे बुद्ध हो, सबको अपना संघर्ष करना पड़ा है। तो इंसान कहां से बच जाएगा? तुम्हें अपने जी, जीवन का संघर्ष करना ही पड़ेगा। देखो 21 संख्याओं का औसत कितना है, एवरेज कितना है, कहोगे सर एवरेज कितना है, 50 है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, 48, 48 और 57 को गलती से 28 और 14 पढ़ लिया गया, सही औसत क्या है? तो देखो इसकी ट्रिक क्या होती है, आपको लिखना, ट्रिक क्या है बच्चे, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखो, आपको लिखना क्या था 48 और 57, तो 48 और 57 आपको लाना था और आपने लिख कितना दिया 28 और 14, जो गलत है उसे हटा दो, हटाने का मतलब होता है माइनस कर दो।
तो ये कितना हो गया, आठ सात पंद्रह यानी पांच कैरी वन हो गया, पांच चार नौ, ये कितना आठ सात पंद्रह यानी पांच कैरी पांच चार नौ एक दस, एक सौ पांच हो गया, में से माइनस कर दो, आठ चार बारह कैरी वन हो गया, दो एक तीन और एक चार, कितना हो गया तीन सिक्सटी थ्री प्लस का, और जो भी है सब में बटे कितनी संख्या है इक्कीस संख्या, इक्कीस तिहाई तिरसठ प्लस का तीन, यानी एवरेज आपका तीन से बढ़ गया, यानी फिफ्टी थ्री हो गया, ठीक है, फिफ्टी थ्री हो जाएगा। क्लियर हो गया, प्रॉपर क्लियर है, किसी स्टेप पे कोई डाउट तो नहीं है, किसी प्रकार कोई डाउट तो नहीं है, किसी प्रकार कोई डाउट तो नहीं है। चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइए। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो। अब x plus one upon x three के बराबर है x की power five plus one upon x की पावर फाइव। अब आपने कहा सर अलजेब्रा पढ़ाई नहीं, आपने क्वेश्चन क्यों दिया? चलो ठीक है, मैं आपको डिस्कस करता हूं, परेशान मत हो, ठीक है, मैं कराऊंगा आपको क्वेश्चन, ठीक है, पहले आप नोट तो करें जल्दी, देखो ध्यान से, देखो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, वैल्यू बच्चे आपको निकालनी है x की power five plus one upon x की पावर फाइव, ठीक है। तो क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, x square plus one upon x square, x cube plus one upon x cube, minus कर दो x plus one upon x को, सर बिल्कुल x plus one upon x, clear, इसमें कोई डाउट तो नहीं है। यानी बच्चे हमें सबसे पहले यहां से निकालना है x plus one upon x तीन के बराबर है, तो यहां से x square plus one upon x square क्या होगा, तो सर ये हो जाएगा गिवन का स्क्वायर माइनस का टू, तो तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ माइनस का दो, वैल्यू सात के बराबर। अगला है यहां पर x cube plus one upon x cube, ये कितना होगा, ये डायरेक्ट निकालने की ट्रिक होती के क्यूब माइनस का थ्री के, बोलो होता है कि नहीं होता, के की वैल्यू कितनी है तीन, के की वैल्यू यहां पर बेटे कितनी कहोगे सर तीन दी गई है, तो ये कितना जाएगा तीन का क्यूब माइनस का तीन गुणे तीन, तीन का क्यूब कितना होगा सत्ताईस माइनस का नौ, वैल्यू अट्ठारह के बराबर, वैल्यू अट्ठारह के बराबर, तो ये कितना हो गया सात गुणे अट्ठारह माइनस का तीन, कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स माइनस का थ्री, वैल्यू वन ट्वेंटी थ्री के बराबर आएगी। ये आपके क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। बोलो आया कि नहीं आया? किसी स्टेप पे कोई डाउट हो तो पूछो, किसी भी स्टेप पे कोई डाउट है तो पूछो पहले, किसी स्टेप पे कोई डाउट है तो पूछो।
किसी भी स्टेप पे कोई डाउट है तो पूछो, जल्दी से जल्दी से पूछो। क्लियर हो गया प्रॉपर? नेक्स्ट अगला क्वेश्चन इसको करो। क्वेश्चन कह रहा है find the total number of factor of 720। 720 के कुल कितने गुणनखंड होते हैं बताइए? 720 के बेटे कुल कितने गुणनखंड होते हैं, कैसे निकालोगे? 720 के कुल कितने गुणनखंड होते हैं, ठीक है, देखो कैसे निकालते हैं, बहुत ध्यान से देखो। सबसे पहले आप ये देखो कि आप 720 को लिख क्या सकते हो। जैसे ये आपको 720 दिया गया, इसको आप क्या लिखोगे? पहले दो से कैंसिल कर दो कितना आएगा 360, फिर दो से कैंसिल कर दो कितना आएगा 180, दो से कैंसिल कर दो कितना आएगा 90, दो से कैंसिल कर दो कितना आएगा 45, तीन से कैंसिल कर दो कितना आएगा 15, तीन से कैंसिल कर दो कितना आएगा 5, और 5 से बेटे जब कैंसिल करोगे तो वैल्यू एक के बराबर होगी। यानी 720 को आप क्या लिखोगे? 720 को आपने लिख दिया दो की पावर कितनी, कहोगे सर 4 है, इंटू तीन की पावर कितना है 2 है, इंटू पांच की पावर कितना है, कहोगे सर 1 है। अब आपसे पूछा क्या गया है, पूछा बच्चे यहां पर क्या गया है, कहोगे सर पूछा यहां पर गया कि सर ये बताओ कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं, कैसे निकालोगे? जैसे दो की पावर कितनी 4, तो जाएगा चार प्लस एक, तीन की पावर कितनी दो, तो दो प्लस एक, पांच की पावर कितना एक, एक प्लस एक, तो ये कितना हो गया पांच गुणे तीन गुणे दो, पांच नहीं पंद्रह गुणे दो कितना है तीस, ठीक है, पांच नहीं पंद्रह गुणे दो कितना है तीस। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? ये आपके क्वेश्चन है क्या है, करेक्ट आंसर है, ठीक है, क्लियर हो गया, हो गया। अब यहां पर केवल टोटल नंबर ऑफ नहीं पूछता है, आपसे इवन फैक्टर्स पूछेगा, ऑड फैक्टर्स पूछेगा, प्राइम फैक्टर्स पूछेगा, बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। चलिए वो हम आपको बाद में बताएंगे, पहले ये क्वेश्चन आज का होमवर्क क्वेश्चन देंगे, बट इसके पहले आप सभी लोग जितने भी लोग मुझे यहाँ पर सुन रहे हैं, आप सभी लोग जितने लोग मुझसे चाहते हैं कि सर सर एक बात ध्यान से देखो, यहां पर जाओ, यूट्यूब पे जाओ, यहां पे जाके सर्च करो एसएससी अड्डा। क्या सर्च करोगे? ssc adda247, ठीक है। यहां पे जैसे ssc adda247 सर्च करोगे तो हाँ, जैसे सर्च करोगे तो नीचे आओगे, ये देखो मेरी क्लास चल रही सबसे ऊपर, ये मेरी क्लास चल रही है, कहोगे सर बिल्कुल ये मेरी क्लास चल रही है। हाँ, जैसे ही आप क्लास पे जाओगे तो यहां पर देखो ये ऐप का लिंक लगा है, देखो ये ऐप का लिंक लगा दिया मैंने, देखो इसके आगे Akshay Awasthi लिखा है। आप सभी लोग सभी लोग बच्चे क्या करना चाहते हैं, आप सभी लोग जो मुझसे जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, मैंने क्या बोला, आपके साथ मैं तभी खड़ा रह पाऊंगा जब आप मेरे साथ जुड़ पाओगे, ठीक है। तो जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, यहां पर जाना, इस लिंक पर क्लिक करना, ठीक है। कनेक्शन, कनेक्शन तभी होगा ना जब कोई मीडियम होगा, ठीक है। हम आपसे कब जुड़ेंगे, जब कोई मीडियम होगा। ऐसा मीडियम तो होगा, मीडियम तो है ही नहीं। तो आपके पास सबसे पहले उस लिंक पर क्लिक करो, इस लिंक पर क्लिक करो, इस लिंक पर क्लिक करो, और कल सैटरडे एक स्पेशल क्लास भी लेकर आने वाला हूं, उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। इस लिंक पर क्लिक करके ऐप डाउनलोड करो, और वो क्लास मेरी ऐप पर ही होगी, यूट्यूब पे अब नहीं होगी, यूट्यूब पे वो क्लास नहीं होगी, वो क्लास ऐप पर ही होगी मेरी, ठीक है। तो सबसे पहले आप ऐप को डाउनलोड करें, ऐप डाउनलोड करने के बाद आप आ जाएं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर ऑल कोर्सेज पर आके एस एस, यहाँ पर रेलवे पे आए, और उसके बाद आप आके इस महापैक को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें महा, इस रेलवे महापैक में आपको सब कुछ मिलेगा जो आवश्यक है। ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए इसकी कॉस्ट है, इतना मत पे करिए। डिस्काउंट के लिए कूपन कोड आपको लगाना है वाई एक सौ सत्तर, Y one seven zero, Y एक सौ सत्तर, ये कूपन कोड लगाना, ठीक है। कितना है, ग्यारह सौ तीन रुपए में बच्चे ये आपका हो जाएगा। और बल्कि मैं आपको कहूं, ऐप पे जाओगे, जब आप ऐप, जैसे ऐप पे हम आपको कॉइन देंगे ना, तो जब आप उन कॉइन को रिडीम करोगे तो ये जो प्राइस है ना बच्चे, एक ये जो आपको प्राइस आपको यहां पर देखने को मिल रहा है ग्यारह सौ तीन, ये एक हजार पचास रुपए के आसपास हो जाएगा। कितना, एक हजार पचास रुपए लगभग आपका इतना हो जाएगा, ठीक है। इसमें ये बारह प्लस बारह चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ आएगा, ठीक है, देख सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर एक हजार प्लस घंटे की लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी, ठीक है। दो सौ सत्तर प्लस ई बुक्स है, ठीक है। आठ सौ प्लस टेस्ट सीरीज अभी अवेलेबल है जो कि दिन पर दिन आपकी इंक्रीज कर रही हैं। फोर्टी चार हजार प्लस वीडियो कोर्सेज हैं, मैं तो कहूंगा सैंतालीस सौ लगभग पांच हजार होने वाले हैं, ठीक है। बस आपको क्या करना है, अड्डा 247 पे जाना है, और जब भी आप इस महापैक को ज्वाइन करें तो आप क्या करेंगे, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या दोस्तों अड्डा के ऐप पर विजिट करना है, और डिस्काउंट के लिए कूपन कोड लगा लेना वाई वन सेवन जीरो। जैसे अप्लाई करोगे अठहत्तर परसेंट तक ऑफ मिलेगा और डबल वैलिडिटी मिलेगी। ये बारह प्लस बारह चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ आज आपको मिलेगा, ठीक है। जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया जल्दी से ज्वाइन कर लें, बट याद रखना मैं आपको अगेन कह रहा हूं, कूपन कोड बच्चे आपका वाई एक सौ सत्तर ही लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप कूपन कोड ये लगाइए और ज्वाइन कीजिए, ठीक है। दूसरी चीज बच्चों, अगर कोई ऐसा स्टूडेंट यहां पर बैठा है, आप यहां पर जाइए सर्च कर लीजिएगा अड्डा 24/7 Adda247.com, यहाँ पर ऑल कोर्सेज पर आके, ठीक है, एसएससी पर आके आप महापैक पे आ जाओ। जब आप महा, जैसे अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो तो आप सीजीएल का महापैक लेंगे, सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं आप सीएचएसएल का महापैक लेंगे, ठीक है, ठीक है। आपको मैथ्स स्पेशल पढ़ना है तो मैं आप एमटीएस के लिए एमटीएस का महापैक है, ठीक है। दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस, जीडी के लिए जीडी, मैं कहूंगा एसएससी महापैक लो, इसके अंदर सारा एसएससी कवर है, ठीक है। बत्तीस सौ उनचास रुपए इसकी कॉस्ट है, इतना मत पे करिए। यहां पर जाइए, कूपन कोड लगा लीजिए, कूपन कोड आपको क्या लगाना, वाई वन सेवन जीरो, अप्लाई कर दो, कितना आएगा, twenty nine hundred eighty nine rupees. App पे जाके जब आप कॉइन लगाएंगे तो ये लगभग अट्ठाईस सौ पचास रुपए के आसपास आएगा, और ये बारह प्लस बारह चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ आएगा। सारे एसएससी एग्जाम कवर है, देख सकते हैं, चाहे सीजीएल हो चाहे सीएचएसएल हो, MTS, GD, CPO, selection post, stenographer, Delhi police, और वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ ज्वाइन कीजिएगा, जिससे कि आप मेरे अंडर गाइडेंस रहें। और मैं अपना जो मैथ का स्पेशल लेकर आया हूं, जिसके अंदर मैं आपको अर्थमेटिक और एडवांस दोनों पढ़ा रहा हूं, वो भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा, ठीक है, जल्दी से, ठीक है। अब मैंने आपको गाइड कर दिया, डिसीजन आप लोग लीजिए। तो बच्चों ये है आपका, देखो ये है आपका रेलवे महापैक, आप ले सकते हैं, ठीक है। कहां से ज्वाइन करेंगे मैंने आपको बता दिया। आपको क्या करना है, Adda twenty four seven dot com, Adda twenty four seven dot com, या दोस्तों अड्डा के ऐप पर विजिट कर लेना है। डिस्काउंट के लिए कूपन कोड लगाना वाई वन सेवन जीरो। जैसे अप्लाई करोगे सेवेंटी एट परसेंट ऑफ और डबल वैलिडिटी मिलेगी, ठीक है दोस्तों, ठीक है। ये बारह प्लस बारह चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ आएगा। इसके अंदर सारे रेलवे एग्जाम्स कवर हैं, चाहे एएलपी हो चाहे ग्रुप डी हो, सारे, ठीक है। आरपीएफ के लिए आपको बुक लेनी है, आप एसएससी अड्डा पे जाएं और एस कैटेगरी की पूरी बुक का सेट ले लें। उसमें आपकी जो एस कैटेगरी की बुक है वो सारे एग्जाम्स को कवर कर लेगी। एस कैटेगरी की जो बुक है वो सारे एग्जाम्स को प्रॉपरली कवर कर लेगी, ठीक है बच्चों। और अगर आप चाहते हैं कि सर ऑल एसएससी एग्जाम्स एक साथ कवर करना, आप एसएससी महापैक में जाएं, इसके अंदर सीजीएल डिटेल में कवर किया है, और इसको भी ज्वाइन करने के लिए आपको अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या दोस्तों अड्डा के ऐप पर विजिट करके डिस्काउंट के लिए कूपन कोड लगा लेना वाई वन सेवन जीरो। जैसे अप्लाई करोगे सेवेंटी एट परसेंट ऑफ और डबल वैलिडिटी मिलेगी। और मैं आपको एक चीज बता दूं, आपको बता दूं वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ ज्वाइन करोगे, मैं अपना मैथ का स्पेशल जरूर आपको प्रोवाइड करूंगा, जो मैं अपना मैथ का स्पेशल लेकर आ रहा हूं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए यहीं तक रखते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद दोस्तों, पढ़ते रहो, सेफ रहो, गुड बाय गाइस।
Principal important भी है वैसे तो ये अप्लाई के साथ फिक्स प्रेपोजिशन आती है। अप्लाई के साथ फिक्स प्रेपोजिशन आती है। No fix to apply to applicable to no to reason to in apply.